Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. Chhattisgarh के 17 जिला में नई भर्ती विज्ञापन जारी की गई है। यह विज्ञापन महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से जारी किए गए हैं। इसमें बलरामपुर जिला, बीजापुर, बिलासपुर, जशपुर, महासमुंद, सुकमा, सूरजपुर, बालोद, बस्तर, बेमेतरा, दंतेवाड़ा, धमतरी, रायगढ़, कांकेर, कोंडागांव, कोरबा और कोरिया जिला की तरफ से यह विज्ञापन निकाले गए हैं, जिसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट 28 नवंबर 2024 रखी गई है। इस विज्ञापन के संबंध में संपूर्ण जानकारी हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। chhattisgarh राज्य बाल संरक्षण समिति संचालनालय महिला एवं बाल विकास chhattisgarh इंद्रावती भवन ब्लॉक नंबर 1 द्वितीय तल नया रायपुर की तरफ से यह विज्ञापन मिशन वात्सल्य योजना के अंतर्गत जिला बाल संरक्षण इकाई में संविदा भर्ती के लिए जारी किया गया है। इसमें अप्लाई 28 नवंबर 2024 तक से आपको करना है। आवेदन संबंधित जिले के जिला कार्यक्रम अधिकारी, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी, कार्यालय महिला एवं बाल विकास विभाग को आपको भेजना होगा। पदों का विवरण देख लेते हैं। जिला बाल संरक्षण इकाई में पदों की पदों का विवरण यहाँ पर दिया गया है, जिसमें जिला बाल संरक्षण अधिकारी के लिए यहाँ पर एक पोस्ट रखा गया है। जिला बाल संरक्षण इकाई की तरफ से यहाँ पर पदों का विवरण दिया गया है, जिसमें पहला पोस्ट है जिला बाल संरक्षण अधिकारी, इसके लिए एक पोस्ट रखा गया है। चौवालीस हजार तेईस रुपये का इसका मासिक वेतन रखा गया है। नेक्स्ट है संरक्षण अधिकारी संस्थागत देखरेख के लिए भी एक पोस्ट है, इसका पेमेंट सत्ताईस हजार आठ सौ चार रुपये रखा गया है। विधिक सह पर्यवेक्षक अधिकारी के लिए भी एक पोस्ट है, इसका पेमेंट सत्ताईस हजार आठ सौ चार रुपये रखा गया है। नेक्स्ट है सामाजिक कार्यकर्ता के लिए एक पोस्ट है, इसकी, इसका पेमेंट यहाँ पर अट्ठारह हजार पाँच सौ छत्तीस रुपये रखा गया है। सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी एक पोस्ट है, तेरह हजार दो सौ चालीस रुपये का पेमेंट रखा गया है। नेक्स्ट है outreach worker के लिए यहाँ पर 3 पोस्ट है, जिसका पेमेंट यहाँ पर दस हजार पाँच सौ बयानवे रुपये रखा गया है। यह बालोद जिला के लिए था। अब आगे यहाँ पर देख लेते हैं बलरामपुर जिला के लिए संरक्षण अधिकारी गैर संस्थागत देखरेख के लिए एक पोस्ट है, सामाजिक कार्यकर्ता के लिए एक पोस्ट है। सैलरी सभी की वही रहेगी, केवल यहाँ पर, अ, जिलावार यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट जारी किए गए हैं। जैसे कि एक जिले में सामाजिक कार्यकर्ता का जो पेमेंट है वही पेमेंट दूसरे जिले के लिए भी होगा। नेक्स्ट है बस्तर के लिए lekhapal के लिए एक पोस्ट है और outreach worker के लिए एक पोस्ट है। संरक्षण अधिकारी गैर संस्थागत देखरेख के लिए बेमेतरा जिला की तरफ से एक पोस्ट है। विधिक सह परिवीक्षा अधिकारी के लिए यहाँ पर एक पोस्ट है। outreach worker के लिए बेमेतरा में 2 पोस्ट है।
नेक्स्ट है बीजापुर जिला की तरफ से सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एक पोस्ट है। और नेक्स्ट है बिलासपुर जिला के लिए जिला बाल संरक्षण अधिकारी के लिए एक पोस्ट है और lekhapal के लिए, डाटा एनालिस्ट के लिए, outreach worker के लिए एक एक पोस्ट है। डाटा एनालिस्ट के लिए यहाँ पर अट्ठारह हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये का पेमेंट रखा गया है। outreach worker के लिए दो पोस्ट है। नेक्स्ट है दंतेवाड़ा की तरफ से यहाँ पर जिला बाल संरक्षण अधिकारी और संरक्षण अधिकारी संस्था का देखरेख, विधिक सह परिवीक्षा अधिकारी, सामाजिक कार्यकर्ता, lekhapal सह data entry operator, outreach worker सभी के लिए पोस्ट यहाँ पर निकाले गए हैं। outreach worker के लिए यहाँ पर तीन पोस्ट है। नेक्स्ट है धमतरी जिला की तरफ से भी outreach worker और सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पोस्ट निकाले गए हैं। जशपुर जिला के लिए डाटा एनालिस्ट और outreach worker के लिए पोस्ट निकाले गए हैं। नेक्स्ट है कांकेर जिला की तरफ से जिला बाल संरक्षण अधिकारी और संरक्षण अधिकारी संस्था का देखरेख, परामर्शदाता, सामाजिक कार्यकर्ता, lekhapal, outreach worker के लिए यहाँ पर पोस्ट निकाले गए हैं। और कोंडागांव जिला की तरफ से परामर्शदाता और डाटा एनालिस्ट और outreach worker के लिए पोस्ट निकाले गए हैं। और नेक्स्ट है यहाँ पर कोरबा। कोरबा की तरफ से भी सामाजिक कार्यकर्ता, lekhapal, डाटा एनालिस्ट, सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पोस्ट है। कोरिया जिला की तरफ से outreach worker के लिए एक पोस्ट है। और महासमुंद की तरफ से सामाजिक कार्यकर्ता और outreach worker के लिए पोस्ट है। सुकमा की तरफ से परामर्शदाता, सामाजिक कार्यकर्ता, lekhapal, outreach worker के लिए यहाँ पर पोस्ट है। और रायगढ़ की तरफ से जिला बाल संरक्षण अधिकारी और सामाजिक कार्यकर्ता के लिए पोस्ट है। नेक्स्ट है यहाँ पर सूरजपुर की तरफ से सामाजिक कार्यकर्ता और outreach worker के लिए यहाँ पर पोस्ट निकाले गए हैं। अब इसके लिए कार्य अनुभव, अनिवार्य कौशल, शैक्षणिक योग्यता की जानकारी हम देख लेते हैं, जिसमें यहाँ पर पहला है जिला बाल संरक्षण अधिकारी। इसके लिए यहाँ पर अनिवार्य न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से समाज कार्य या समाजशास्त्र या बाल विकास या मानव अधिकार या लोक प्रशासन या मनोविज्ञान या मनोचिकित्सा या विधि या जन स्वास्थ्य या सामाजिक सामुदायिक संसाधन प्रबंधन में स्नातकोत्तर की डिग्री होनी चाहिए। साथ में यहाँ पर अनिवार्य कौशल कंप्यूटर पर एमएस ऑफिस, कंप्यूटर वेब आधारित अन्य सॉफ्टवेयर में कार्य करने की क्षमता यहाँ पर होनी चाहिए। नेक्स्ट है अनिवार्य न्यूनतम अनुभव महिला एवं बाल विकास या समाज कल्याण के क्षेत्र में प्रलेखन प्रशिक्षण एवं क्षमता निर्माण, परियोजना निर्माण या कार्यान्वयन, निगरानी और पर्यवेक्षण में सरकारी या गैर सरकारी संगठन के साथ में काम करने का न्यूनतम तीन वर्ष का अनुभव मांगा गया है। वांछनीय योग्यता में अंग्रेजी हिंदी भाषा का ज्ञान यहाँ पर मांगा गया है।
नेक्स्ट है संरक्षण अधिकारी संस्थागत देख रेख के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर स्नातकोत्तर की डिग्री होनी चाहिए और कंप्यूटर में एम एस ऑफिस में काम करने का आपका क्षमता होना चाहिए। अंग्रेजी हिंदी भाषा का ज्ञान यहाँ पर मांगा गया है और साथ में यहाँ पर अनुभव दो वर्ष का मांगा गया है, या फिर किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से उपरोक्त में उपरोक्त विषयों में स्नातक की डिग्री है और दो वर्ष का अनुभव है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है संरक्षण अधिकारी गैर संस्थागत देख रेख के लिए स्नातकोत्तर या फिर संबंधित विषय में स्नातकोत्तर या स्नातक होना चाहिए और कंप्यूटर नॉलेज और हिंदी अंग्रेजी भाषा का ज्ञान, दो वर्ष का अनुभव इसमें भी मांगा गया है। नेक्स्ट है विधिक सह परिवीक्षा अधिकारी, इसके लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एलएलबी होना चाहिए और एमएस ऑफिस, कंप्यूटर वेब आधारित अन्य सॉफ्टवेयर में कार्य करने में सक्षम होना चाहिए। दो साल का अनुभव होना चाहिए किसी एनजीओ में या फिर सरकारी संस्था में। और यहाँ पर अंग्रेजी एवं हिंदी भाषा का ज्ञान, महिलाओं और बच्चों के अधिकारों और संरक्षण के मुद्दों की अच्छी समझ यहाँ पर होनी चाहिए। नेक्स्ट है परामर्शदाता के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर समाज कार्य या समाजशास्त्र या मनोविज्ञान, जन स्वास्थ्य काउंसलिंग में स्नातक एवं काउंसलिंग और संचार में पीजी डिप्लोमा होना चाहिए। कंप्यूटर में काम करने की क्षमता, हिंदी अंग्रेजी भाषा का ज्ञान और एक साल का अनुभव इसमें भी मांगा गया है। नेक्स्ट है सामाजिक कार्यकर्ता के लिए समाजशास्त्र या सामाजिक विज्ञान में स्नातक होना चाहिए और कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, कंप्यूटर में काम करने में सक्षम होना चाहिए और शासकीय या अशासकीय संस्था में अधिमानता महिला बाल कल्याण के क्षेत्र में कार्य करने का एक वर्ष का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। नेक्स्ट है लेखा lekhapal के लिए यहाँ पर स्नातक होना चाहिए वाणिज्य या गणित विषय में और यहाँ पर टैली भी मांगा गया है, स्नातक और टैली और साथ में कंप्यूटर में काम करने में सक्षम होना चाहिए, टैली में अच्छा कमांड होना चाहिए और साथ में शासकीय या अशासकीय संस्था में आ, महिला बाल कल्याण के क्षेत्र में कार्य करने का एक वर्ष का अनुभव इसमें भी मांगा गया है। नेक्स्ट है डाटा एनालिस्ट के लिए सांख्यिकी या गणित या अर्थशास्त्र या कंप्यूटर में स्नातक और कंप्यूटर में कार्य करने में सक्षम और टैली और शासकीय या अशासकीय संस्था में महिला एवं बाल विकास में एक वर्ष का अनुभव मांगा गया है। नेक्स्ट है सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर में डिप्लोमा, कंप्यूटर में एक वर्षीय डिप्लोमा या सर्टिफिकेट के साथ में मान्यता प्राप्त बोर्ड या समकक्ष से बोर्ड में बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए और हिंदी में हिंदी टाइपिंग में आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति होनी चाहिए। अंग्रेजी में भी आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति मांगी गई है।
और अंग्रेजी भाषा में कंप्यूटर पर कार्य करने का अनुभव, दक्षता होना चाहिए, अंग्रेजी टाइपिंग उत्तीर्ण होना चाहिए और शासकीय या अशासकीय संस्था का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है एक साल का। नेक्स्ट है outreach worker के लिए बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए, अच्छा संचार कौशल होना चाहिए और एक साल का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। पदों की संख्या यहाँ पर परिवर्तनीय है, संख्या को घटाई या बढ़ाई जा सकती है। शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त संस्था विश्वविद्यालय से होने पर ही मान्य किया जाएगा। निर्धारित शैक्षणिक अर्हता के दस्तावेज आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि तक आवश्यक रूप से आवेदन के साथ में संलग्न करके आपको जमा करना होगा। यानी कि एप्लीकेशन के साथ में आपको अपने क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और जितने भी सर्टिफिकेट है सबकी सेल्फ और अटेस्टेड कॉपी आपको लगानी होगी। आयु की गणना यहाँ पर 1 जनवरी 2024 की स्थिति में किया जाएगा। न्यूनतम 21 अधिकतम 35 वर्ष से आयु रखी गई है। सभी छूटों को मिलाकर अधिकतम 45 वर्ष तक से आयु सीमा यहाँ पर रखी गई है। जन्म के सत्यापन के लिए आपको 10वीं की अंक सूची एप्लीकेशन के साथ में लगाना होगा या फिर जन्म प्रमाण पत्र लगाना होगा। अभ्यर्थी को chhattisgarh का स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है, जिसके लिए निवासी प्रमाण पत्र आपको एप्लीकेशन के साथ में संलग्न करना होगा। एप्लीकेशन के साथ में अनुभव प्रमाण पत्र लगाना होगा। शासकीय या अर्धशासकीय संस्था में कार्यरत कर्मचारी को अपने आवेदन के साथ में अपने नियोक्ता से अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा एप्लीकेशन के साथ में। मेरिट के आधार पर इसमें चयन किया जाएगा। मेरिट सूची यहाँ पर बनाई जाएगी और अंकों का विभाजन यहाँ पर किस प्रकार से किया जाएगा इसकी जानकारी दी गई है, जिसे आप पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। यह पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा या फिर आप डायरेक्टली इसके Official Website से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और टेलीग्राम चैनल की लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। चयनित अभ्यर्थी की नियुक्ति पूर्णतः अस्थायी होगी। आवेदन में आपको सही सही जानकारी भरना होगा। दिए गए आवेदन प्रारूप में ही आपको आवेदन करना होगा। अगर आप एक से अधिक पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग पद के लिए अलग-अलग आवेदन करना होगा। लिफाफे के ऊपर आवेदन पत्र में पद का नाम जिसके लिए आवेदन किया जा रहा है, लिफाफे के ऊपर प्रेषक का नाम, पत्र व्यवहार का पता स्पष्ट रूप से आपको लिखना होगा। आवेदन पत्र कार्यालय में सीधे स्वीकार नहीं किया जाएगा। केवल पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट या कुरियर के माध्यम से ही आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन के साथ में सभी डॉक्यूमेंट अभिप्रमाणित कर यहाँ पर लगाना अनिवार्य है। और ये इसके Official Website की लिंक है जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको समय-समय पर इसकी Official Website का अवलोकन करते रहना होगा, जिससे कि आगे की जानकारी आप स्वयं चेक कर सकेंगे। आवेदन में आपको सही ईमेल आईडी, सही पता और सही मोबाइल नंबर डालना अनिवार्य है।
आगे इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट देख लेते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर आवेदन पत्र का प्रारूप रखा गया है, जहाँ पर आपको नया पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना है, रंगीन फ़ोटो, जिसमें आपको अपना सिग्नेचर करके लगाना है। यहाँ पर जिला का नाम, कौन से जिला के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, पद का नाम लिखना है, आवेदक का नाम हिंदी में, अंग्रेजी में, पिता का नाम, स्थायी पता और date of birth, email ID, mobile number और आयु लिखना है, जाति और अपनी वैवाहिक स्थिति और शैक्षणिक योग्यता, अन्य योग्यता और अनुभव और अनिवार्य संलग्नकों की सूची यहाँ पर दे दी गई है। एप्लीकेशन के साथ में आपको निवासी प्रमाण पत्र लगाना है, दसवीं की अंक सूची लगाना है और बारहवीं की अंक सूची, स्नातक, स्नातकोत्तर और पद अनुरूप आवश्यक होने पर यहाँ पर स्नातकोत्तर लगाना है। व्यावसायिक पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र, विज्ञापन अनुसार निर्धारित अवधि का अनुभव प्रमाण पत्र, यह ये सभी आपको लगाना है, यहाँ पर अनिवार्य है। और कोई अन्य अगर आप लगा रहे हैं तो उसका विवरण आपको यहाँ पर दे देना है। यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है, अपना पूरा नाम लिख देना है। लास्ट में घोषणा पत्र दे दिया गया है, इसमें भी यहाँ पर आपको स्थान, दिनांक और अपना सिग्नेचर कर देना है। इस प्रकार से यह एप्लीकेशन फॉर्म का प्रारूप है जो कि नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लास्ट में दिया गया है। इसे आपको प्रिंट निकाल लेना है और इसके लिए अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने का माध्यम आपको बता दिया गया है, पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट या कोरियर के माध्यम से ही आपको अप्लाई करना है। लास्ट डेट 28 नवंबर 2024 रखी गई है। अप्लाई करने से पहले पूरा पीडीएफ आप स्वयं पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही अप्लाई कीजिएगा। यह पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर या फिर इसके Official Website पर मिल जाएगी। दोनों की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। इस वैकेंसी के अलावा अन्य जिले की तरफ से भी और स्वामी आत्मानंद स्कूल की तरफ से भी वैकेंसी निकाले गए हैं, जिसकी जानकारी अगर आपने नहीं देखे हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके देख सकते हैं, उसमें अपडेट पहले ही दी जा चुकी है, जिसके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आपने मेरे पिछले Videos नहीं देखे हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रिसेंट Uploaded Videos की प्लेलिस्ट भी दी गई है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि अन्य लोगों तक भी इस विज्ञापन की जानकारी पहुंच सके और वे लोग भी एलिजिबल होने पर इसके लिए अप्लाई कर सकें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की Videos की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।